हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Gunjan Guru ji पे। आज हम आप लोगों के लिए math यानी गणित के नौ अति महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में इस video में बताएंगे दोस्तों, इसीलिए आप video के अंत तक बने रहिएगा। तो इस video में आपको किस तरीके के प्रश्न के बारे में बताएंगे दोस्तों, जैसे कि प्रश्न हम लोगों के सामने दिया गया है, देखिए करा कि दो बटा तीन, उसके बाद लिखा और छः बटे सात का लॉ सौ ज्ञात कीजिए, और चार ऑप्शन दिया गया दोस्तों, इन चारों ऑप्शन में से कौन सा होगा। और भी प्रश्न दिया गया दोस्तों, ये देखिए करा कि 350 का अंठावन प्रतिशत कितना होता है, और यहाँ पर चार ऑप्शन दिया है, इन चारों ऑप्शन में से कौन सा होगा। तो इसी तरीके के प्रश्न के बारे में इस video में बताएंगे दोस्तों, इसीलिए आप video के अंत तक बने रहिएगा। ये सारे प्रश्न आपके प्रीवियस पेपर के हैं जो कई बार एग्जाम में रिपीट कर चुके हैं कि क्योंकि कुछ सेट पैटर्न के प्रश्न होते हैं, और बिल्कुल आपको सबसे शॉर्ट तरीका बताएंगे दोस्तों सॉल्व करने का। और ये पार्ट नंबर हम लोगों का सैंतालीस है, जिसने पार्ट छियालीस तक नहीं देखे हैं तो चैनल पे जाके video सेक्शन में देख लीजिए, क्योंकि सारे पार्ट मोस्ट रिपीटेड प्रश्न के हैं, क्योंकि जो एजेंसियां कंडक्ट करा रही है बिल्कुल इसी तरीके के पैटर्न को फॉलो कर रहे हैं। तो आइए दोस्तों देखते हैं पहले नंबर क्वेश्चन से कि पहला क्वेश्चन क्या करा और कैसे करेंगे इस तरीके के प्रश्न को। इनमें से आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, चाहे वो SSC, bank, railway, CGL, ALP technician, MTS, CHSL, CPO, SSC, GD, CISF, UKPSC, DSSB, CTET, IB, SSC, stenographer, DRDO, यदि आप किसी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, पुलिस, दरोगा, navy, Agniveer, GD, bank PO clerk, group D, NTPC, RPF, army, SSB, ITBP, CRPF, या आप किसी और भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, चाहे वो बिहार सचिवालय, Bihar police, UPSI, Delhi head constable, Rajasthan police, Haryana SSC, patwari, LIC, MTS, havildar, किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो यह video सभी सरकारी एग्जाम के लिए है। तो आइए दोस्तों देखते हैं पहले नंबर क्वेश्चन से कि पहला क्वेश्चन क्या करा और कैसे करेंगे। इन सभी क्वेश्चनों का पीडीएफ दोस्तों आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, उसका भी लिंक video के डिस्क्रिप्शन में दिया गया। तो देखिए पहला क्वेश्चन दिया है, video को पॉज करके ट्राई करते हुए चलिए, और आप जरूर कमेंट करके बताइए कि आप नौ में से कितने प्रश्न सही कर पाए। तो देखिए पहला क्वेश्चन दिया गया है कि एक सौ उनहत्तर रुपया को करा कि दो अनुपात पाँच अनुपात छः के अनुपात में विभाजित करें, तो करा कि उपरोक्त हम लोगों का लिखा है दोस्तों कि उपरोक्त अनुपात के अनुसार उनका रुपये का हिस्सा कितना होगा। तो देखिए कैसे करेंगे, यानी कि यहाँ पर दोस्तों हम लोगों का विभाजित किया गया है, यानी कि यहाँ पर अगर देखा जाए तो हम लोगों का तीन आया, मतलब एक तरीके से तीन गो अनुपात दिया गया है, तो तीन गो अनुपात का मान लिख दीजिए। जैसे देखिए एक, उसके बाद दो और एक तीसरा दिया गया है दोस्तों, तीसरा अनुपात, यानी कि कितना कितना में दिया है, तो दो अनुपात पाँच अनुपात में क्या है दोस्तों हम लोगों का छः है। तो यही टोटल हम लोगों का कर लीजिए कितना हो रहा है, तो पाँच दो सात छः तेरह, तो तेरह के बराबर हम लोगों का क्या हो जाएगा दोस्तों एक सौ उनहत्तर हो जाएगा, क्योंकि एक सौ उनहत्तर रुपया को ही दो पाँच छः के अनुपात में विभाजित किया गया, इसलिए हम लोगों को तेरह के बराबर इसको इतना करना पड़ेगा।
अब जैसे ही यहाँ पे करेंगे दोस्तों अनुपात एक का मान आप निकालिएगा, आपका आंसर ये देखिए तेरह का क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे एक बार में कट जाएगा और यहाँ पे तेरह से कट जाएगा तेरह बार में, क्योंकि तेरह तेरह से तेरह बार में क्या हो जाएगा दोस्तों उनहत्तर हो जाएगा। तो बिल्कुल सर एक सौ उनहत्तर। तो उसी प्रकार से एक का मान निकल गया तो उनके हिस्सों का अनुपात, इसमें आप हिस्सा निकालिएगा तो इसका इसमें आप किससे कीजिएगा तेरह से गुना कर दीजिएगा, इसका हिस्सा निकालिएगा तो इसमें किससे कर दीजिएगा तेरह से गुना, इसका हिस्सा निकालिएगा दोस्तों तो इसमें कर दीजिएगा तेरह से गुना। तो जैसे ही गुना कर दीजिएगा तो आपका देखिए आपका आंसर निकल जाएगा। तो तेरह दूना क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे पहला वाला हिस्सा आ जाएगा छब्बीस रुपया, पहला हिस्सा कितना आएगा छब्बीस, तीसरा दूसरा वाला आएगा दोस्तों तेरह पचे क्या पैंसठ, और तीसरा आ जाएगा दोस्तों तेरह छह क्या होता है अठहत्तर। तो यहाँ पे हो जाएगा हम लोगों का छब्बीस पैंसठ और अठहत्तर। तो ऑप्शन नंबर आपका बी क्या हो जाएगा दोस्तों सही हो जाएगा, छब्बीस पैंसठ अठहत्तर। बस आपको तरीका को समझना है, प्रश्न को रटना नहीं, सिंपल सा यहाँ पे दिया गया है, लेकिन काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया दोस्तों कि एक सौ उनहत्तर रुपया को दो पाँच छः के अनुपात में विभाजित करें तो उपरोक्त अनुपात के अनुसार रुपये का हिस्सा क्या होगा, तो हिस्सा निकाल दीजिए, यानी यही अनुपात को ना बांटा था, इसीलिए हम लोग दो और पाँच और छः को जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा तेरह के बराबर एक सौ उनहत्तर कर देंगे और कटा देंगे तो आपका आंसर एक का मान निकला, सब में रख दीजिए दोस्तों आपका आंसर निकल जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, दूसरा नंबर क्वेश्चन काफी बार एग्जाम में आया है इस तरीके के प्रश्न। कह रहे हैं यदि पंद्रह प्रतिशत हानि हो, यहाँ पे क्या लिखा है दोस्तों कि यदि हम लोगों का पंद्रह प्रतिशत यदि यदि हानि पंद्रह प्रतिशत है तो करा कि क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का अनुपात क्या है। देख लीजिए यहाँ पे डायरेक्ट बोल रहा है। तो देखिए प्रतिशत का सवाल या लाभ हानि प्रॉफिट कहीं भी इस तरीके का कहीं आपको नजर आए तो हम लोग प्रतिशत वाले सवाल में तुलना कहाँ से करने के लिए बोले हैं तो सौ से। ये देखिए यानी कि पंद्रह प्रतिशत का हानि हुआ तो यानी कि इसका अर्थ है दोस्तों हम लोगों का अगर क्रय मूल्य देखा जाए, जिसको हम लोग बोलते हैं क्या दोस्तों, यहाँ पे एक बात मेंशन कर लेंगे कि क्रय मूल्य हम लोगों का क्या होगा, अगर देखा जाए दोस्तों कि क्रय मूल्य और यहाँ पर कर लेंगे दोस्तों विक्रय मूल्य, ठीक है सर, तो विक्रय मूल्य तो हम लोगों का क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे अगर विक्रय मूल्य का देखा जाए दोस्तों क्रय मूल्य और क्या हम लोगों का विक्रय मूल्य का, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा इसका अनुपात देखिए पंद्रह प्रतिशत का हानि हो रहा है तो इसका अर्थ उसने कितना में खरीदा होगा, तो ये देखिए एक सौ में यदि खरीदा होगा और उसने पचासी पर बेच दिया होगा तो उसको कितना का हानि हुआ होगा दोस्तों पंद्रह प्रतिशत का। वही तो बोल रहा है कि यदि पंद्रह प्रतिशत का हानि होती, इसका अर्थ देखिए कभी भी अगर यहाँ प्रतिशत का सौ से, बहुत सारा स्टूडेंट सौ से पार करके मानते हैं, इसीलिए गलती होता है कि आप सौ पर ही मानिए, यानी हानि हो रहा है तो सौ मान लेंगे, पंद्रह प्रतिशत हानि बाद क्या हो जाएगा पचासी, बस इसी को आप कटा दीजिए आपका आंसर निकल जाएगा। ये देखिए पाँच से कटाएंगे दोस्तों तो ये बीस हो जाएगा और पाँच से कटाएंगे दोस्तों तो हम लोगों का ये क्या हो जाएगा सत्रह हो जाएगा। तो देखिए इस प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों कि बीस अनुपात क्या आ जाएगा, सत्रह आ जाएगा। तो कहाँ पे आपको नजर आ रहा है बीस अनुपात सत्रह, देखिए तो ऑप्शन नंबर डी में, तो क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। बस आपको तरीका को समझना है, प्रश्न को रटना नहीं है कि इस तरीके के प्रश्न आए तो कैसे करेंगे। यानी यदि हानि दिया गया पंद्रह प्रतिशत तो करा कि क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का, यानी कि सर हम लोग खरीदे थे एक सौ में, बेच रहे हैं पचासी में, तभी तो पंद्रह प्रतिशत का हानि होगा। तो बिल्कुल सर, तो इसको कटा दीजिए, आपका आंसर निकल गया बीस अनुपात क्या दोस्तों सत्रह। आप अंत तक बने रहे दोस्तों, आपको सभी तरीके क्वेश्चन देखने को मिलेगा जो रिसेंटली एग्जाम में पूछे गए हैं, क्योंकि जो एजेंसियां कंडक्ट कराई है बिल्कुल अभी इसी तरीके के पैटर्न को फॉलो किए हैं। ये देखिए अगला क्वेश्चन तीसरा नंबर हाल ही के एग्जाम पूछा है, कह रहा है कि तीन सौ पचास का, यहाँ पे क्या कर रहा है दोस्तों कि तीन सौ पचास का हम लोगों का क्या करा है कि तीन सौ पचास का अंठावन प्रतिशत क्या होगा, तो अंठावन तीन सौ पचास का मतलब क्या होता है, गुना होता है अंठावन, और प्रतिशत के बदले नीचे क्या लगा देंगे दोस्तों, सौ लगा देंगे। बस इसी को आप कटा दीजिए दोस्तों, आपका आंसर निकल जाएगा। तो ये देखिए यहाँ पे जैसे ही कटाएंगे तो एक जीरो से एक जीरो क्या हो जाएगा दोस्तों, हम लोगों का कट जाएगा। उसके बाद देखिए दो से कटाइए तो दो पंचे, ये देखिए यहाँ पे कटा लीजिए दोस्तों दो से, तो दो पंचे क्या हो जाएगा हम लोगों का दस हो जाएगा। ये देखिए ई कट गया दो पंचे दस, और दो से कटाइएगा इसको तो दो दूना क्या हो जाएगा चार, और इधर एक नौ, दो नौ अठारह, उनतीस बार में ई कट जाएगा दोस्तों, ठीक है, इसको कटा लिए। उसी प्रकार से देखिए दोस्तों ये पाँच से हम लोगों का कट जाएगा कि सर पाँच सते क्या होता है पैंतीस होता है, तो पाँच सते क्या हो गया हम लोगों का पैंतीस ही कट गया, तो हम लोगों का सात और गुना में क्या हो जाएगा दोस्तों उनतीस हो जाएगा, तो सात गुना आप उनतीस कर दीजिएगा तो आपका आंसर निकल जाएगा। तो कितना आंसर आएगा दोस्तों, सात गुना उनतीस अगर आप कीजिएगा तो आपका आंसर क्या निकल जाएगा, ये देखिए तो नौ सते तिरसठ करी, देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों नौ सते तिरसठ करी क्या हो जाएगा तीन हो जाएगा, तो नौ सते तिरसठ करी तीन हासिल रहा छः, और इधर सात दूना चौदह छः क्या हो जाएगा दोस्तों बीस हो जाएगा। तो इस प्रश्न का आंसर क्या आएगा दो सौ तीन आएगा। ऑप्शन नंबर आपका बी क्या हो जाएगा दोस्तों सही हो जाएगा। काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इस तरीके के प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे गए थे। बस आप तरीका को समझ लीजिए कि तीन सौ पचास का तो का मतलब गुना होता है अंठावन और प्रतिशत के बदले नीचे सौ, बस जीरो जीरो पहले कटा लिए, उसके बाद हम लोग दो से कटा लिए, उसके बाद इसको पाँच से कटा देंगे तो आपका आंसर निकल जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए अगला क्वेश्चन हम लोगों के सामने दिया गया चौथा नंबर क्वेश्चन। देखिए किस तरीके से पूछा है, यानी कि यहाँ पे करा है कि दो बट्टा क्या दोस्तों हम लोगों का तीन, और उसके बाद हम लोगों का लिखा है छः बट्टा क्या दोस्तों सात, और क्या बोल रहा है कि इसका आप लॉसो निकाल दीजिए। ये देखिए फ्रैक्शन में दिया गया है कि लॉसो ज्ञात कीजिए। तो देखिए कभी भी इस तरीके के फ्रैक्शन वाले सवाल आए कि इसका लॉसो निकालिए उसका लॉसो निकालिए, तो आपको तरीका क्या है कि जब भी यहाँ पे लॉसो है तो आप क्या कीजिएगा कि ऊपर वाला संख्या का ही लॉसो निकलेगा। क्या निकलेगा दोस्तों ऊपर वाला संख्या का, यानी कि दो और छः जैसे है तो यहाँ पे आप दो और क्या छः का क्या कर दीजिए दोस्तों एलसीएम निकाल लीजिए। कभी भी आए बट्टा वाला जो कह रहा है, अगर हम लोगों को एलसीएम कह रहा है तो हम लोग ऊपर वाला ही संख्या का क्या करते हैं दोस्तों एलसीएम निकाल देते हैं। तो ठीक है सर, यहाँ पे ऊपर वाला संख्या यानी कि दो और किसका दोस्तों हम लोग छः का एलसीएम निकाल देंगे तो किससे जाएगा, तो ये देखिए दुए से जाएगा, दो एक दो और दो तिया क्या छः, तो एलसीएम लेंगे तो इसका क्या हो जाएगा दोस्तों, एलसीएम जब हम लोग ले लेंगे तो क्या आ जाएगा हम लोगों का छः आ जाएगा। तो एलसीएम क्या हो जाएगा दोस्तों, छः आ जाएगा। तो यहाँ पे लिख देंगे छः और नीचे वाला संख्या का क्या निकलता है दोस्तों, एच सी एफ। तो तीन और सात का एच सी एफ जब निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। तो इस प्रश्न का आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों, छः आ जाएगा। ऑप्शन नंबर एक क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। हमेशा याद रखिएगा कभी भी अगर भिन्न भिन्न वाला एलसीएम आए या एच सी एफ आए, जो कहेगा वही ऊपर वाला संख्या निकलेगा। अगर यहाँ लौ सौ का रहा है तो दो और छः का आप निसंदेह डायरेक्ट एलसीएम निकाल दीजिए, आपका आंसर निकल गया। और नीचे वाला संख्या का क्या कर देते हैं, एच सी एफ निकाल देते हैं। तो यहाँ पे हम लोगों का एलसीएम पूछा था, इसीलिए इसका क्या कर देंगे दोस्तों, एलसीएम निकाल देंगे। तो जैसे ही एलसीएम दो और छः का एलसीएम निकाल देंगे छः हो जाएगा। और नीचे वाला संख्या का एचसीएफ निकालते हैं, तो नीचे वाला संख्या जैसे ही एचसीएफ निकलेगा तीन और सात का दोस्तों, तो तीन और सात का एचसीएफ क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। इसीलिए हम लोगों का यहाँ छः आंसर, क्योंकि नीचे एक लिखा नहीं जाता इसीलिए हम लोगों का आंसर हो जाता है। और एक फार्मूला आप याद रखिएगा दोस्तों कि इसका क्या होता है कि भिन्नों का कभी भी आ जाए तो भिन्नों का हम लोगों का एलसीएम या एचसीएफ रहेगा, जो निकालना है वही ऊपर में रहेगा। तो भिन्नों का एलसीएम निकालना है तो भिन्नों का एलसीएम और बट्टे में क्या हो जाएगा दोस्तों, एचसीएफ हो जाता है। यही फॉर्मूला होता है। <clears throat> याद रखिएगा दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि इस तरीके के प्रश्न कभी भी आए तो हमेशा हम लोग इसी तरीके से करेंगे, यानी कि सर ऊपर वाला संख्या का क्या कर देते हैं, एलसीएम निकाल देते हैं, बस आपका आंसर निकल जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, हम लोगों के सामने दिया गया किस तरीके से लिखा है ये प्रश्न देखिए, कह रहा है कि डी एक कार्य को 18 दिन में पूरा कर सकता है। तो ठीक है सर, अगर डी एक काम को कितने दिन में पूरा कर सकता है, तो कह रहा है अठारह दिन में, तो अठारह लिख दीजिए। उसके बाद हम लोगों का बोल रहा है दोस्तों ई, तो ई एक व्यक्ति है, कह रहे हैं ई उसी कार्य को आधे समय में, तो आधा समय यानी अठारह का आधा क्या होगा, नौ होगा, बस यही तो करना था और इसमें दिक्कत क्या था। तो कह रहा है कि यदि वह दोनों मिल जाए तो एक सार कितने दिन में कर सकता है। ये देखिए तरीका क्या सबसे शॉर्ट, ये दोनों संख्या का क्या कर दीजिए दोस्तों, एलसीएम ले लीजिए, आपका आंसर निकल जाएगा। अठारह और नौ का एलसीएम लेंगे तो कितना हो जाएगा, <clears throat> तो यहाँ पे अट्ठारह ही आएगा, ये दोनों का एलसीएम लेंगे तो अठारह आएगा। अब इसका क्षमता निकाल लीजिए कि किस क्षमता से काम करेगा, डी का यानी क्षमता क्या है, तो इधर अठारह से अठारह एक बार में हो जाएगा और नौ दूना क्या हो जाएगा दोस्तों, अठारह हो जाएगा। तो ठीक है सर, ये जो यहाँ पे लिखे तीर देके इसका क्षमता निकला कि इस क्षमता से ही काम करेगा। तो ठीक है, करे दोनों मिलकर कितने दिन में काम करेगा, ये दोनों मिलकर, तो दोनों मिलेगा तो दो और एक क्या हो जाएगा दोस्तों, तीन हो जाएगा। तो इसमें तीन से आप क्या कर दीजिएगा, भागा कर दीजिएगा। तो जैसे ही तीन से हम लोग भागा कर देंगे दोस्तों तो आपका आंसर निकल जाएगा, तीन छह क्या हो जाएगा दोस्तों, अट्ठारह। तो इस प्रश्न का आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों, छः दिन आ जाएगा। ऑप्शन नंबर डी में दिया गया, तो ऑप्शन नंबर डी आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। बस आपको तरीका को समझना, चाहे कितना बड़ा, आप यहाँ देखते हैं बहुत सारा स्टूडेंट कि सर ये तो तीन लाइन का हम कर पाएंगे, लेकिन आप तरीका समझ लीजिए कि डी एक कार्य को अठारह दिन में पूरा कर सकता है और ई उसी कार्य को आधे समय यहाँ बोला था, इसीलिए ई नौ यहाँ पे आया, क्योंकि अठारह का आधा नौ। और यदि दोनों एक साथ कार्य करें तो कार्य कितने दिन में समाप्त हो जाएगा, तो दोनों को मिला देंगे। तो जैसे ही दोनों को मिला देंगे दोस्तों तो ये दोनों का क्षमता से यहाँ पे ये जो लिखते हैं क्षमता निकालते हैं, तो डी अठारह एलसीएम में भागा देके इधर निकाल लेते हैं और दोनों से कहा रहा था तो इसीलिए दोनों को जोड़ के इससे भाग दे देंगे तो इसका क्या हो जाएगा दोस्तों, आंसर छः हो जाएगा। या एक तरीका और भी है दोस्तों, ये देखिए कि सर डी एक कार्य को यहाँ पे अगर देखा जाए दोस्तों कि एक तरीका और है हम लोगों के पास सबसे शॉर्ट तरीका क्या कि देखिए डी एक कार्य को यदि 18 दिन में कर सकता है और ई उसी कार्य को हम लोगों का कितने दिन में बोला है दोस्तों, उससे आधे समय में नौ, तो यहाँ पर इस तरीके से भी कर सकता है। अगर ई दोनों आ गया तो देखिए यहाँ पे आप ऊपर में कर दीजिएगा अट्ठारह गुना नौ और नीचे में दोस्तों यही दोनों को जोड़ दीजिए, यानी कि 18 प्लस क्या दोस्तों 9, बस इसी को आप सॉल्व कर दीजिए, आपका आंसर निकल जाएगा। तो इसी को जैसे ही सॉल्व करेंगे दोस्तों तो ये देखिए यहाँ पे एक स्टेप जैसे ही बढ़ाएंगे तो आपका आंसर निकल जाएगा कि 18 और गुना में क्या दोस्तों हम लोगों का 9 हो जाएगा और इसको जोड़ेंगे तो 18 9 क्या हो जाएगा दोस्तों 27 हो जाएगा। तो ये देखिए ऐसे भी आप प्रश्न को क्या कर सकते थे, सॉल्व कर सकते थे कि नौ तिया क्या हो जाएगा दोस्तों सत्ताईस हो जाएगा। ये देखिए सबसे शॉर्ट तरीका बताए और तीन तीन छः क्या हो जाएगा दोस्तों अठारह। तो इस प्रश्न का आंसर ऐसे भी निकाल सकते थे छः, यानी दोनों को ऊपर में गुना और नीचे में दोनों का जोड़, तो क्या हो जाएगा आंसर निकल जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए अगला क्वेश्चन हम लोगों के सामने क्या करा, यानी यहाँ के बाद हम लोगों का सॉल्यूशन यहाँ पे कर दिए। अगला क्वेश्चन देखिए दिया गया हम लोगों का छठा नंबर क्वेश्चन, ये देखिए कैसे लिखा है कि निम्नलिखित में से सबसे छोटी भिन्न क्या है। अब यहाँ पर क्या करेगा, बहुत सारा स्टूडेंट चार से तीन में भाग देने लगते हैं। ये भाग देने वाला जो है बहुत ही ज़्यादा समय लगता है और नहीं कर पाते हैं क्योंकि क्योंकि भाग देने में बहुत ज़्यादा समय लगेगा। तो यहाँ पे देखिए तरीका क्या है इस तरीके के प्रश्न करने का कि यहाँ पे कह रहा है कि सबसे छोटा भिन्न क्या है, तो क्या करेंगे दोस्तों, ये देखिए ये दोनों संख्या का अंतर कितना है, ये देखिए दोनों संख्या का अंतर ऊपर में जो है उसको वही लिख दीजिए तीन का, जैसे ऊपर में तीन है दोस्तों तो उसको आपको कोई छेड़छाड़ नहीं करना, ऊपर वाला संख्या तीन का तीन रहेगा और नीचे में अंतर लिख दीजिए, क्या हो जाएगा दोस्तों एक हो जाएगा, क्योंकि तीन और चार का अंतर एक है। उसी प्रकार से ऊपर वाला संख्या चार रख देंगे, चार पाँच का अंतर कितने का है एक का, ठीक है। उसी प्रकार पाँच छः का अंतर ऊपर में पाँच है तो पाँच लिख दीजिए, नीचे में क्या हो जाएगा दोस्तों एक का एक। उसी प्रकार छः और सात में कितना का अंतर, तो ऊपर में कोई छेड़छाड़ नहीं, छः सात का अंतर एक, ठीक है। अब देखिए इसी को जब दोस्तों हम लोग भाग देकर लिखेंगे, यानी कि यहाँ पर भाग दे के लिखेंगे तो इसको एक से तीन में भागा देंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों हम लोगों का तीन हो जाएगा। उसी प्रकार से इसको एक से चार में भागा देंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों चार हो जाएगा। उसी प्रकार से छः में एक से भागा देंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों छः हो जाएगा। देखते चलिए उसी प्रकार से यहाँ पे देंगे भागा तो क्या हो जाएगा दोस्तों पाँच हो जाएगा। तो कह रहा है कि सबसे छोटा भिन्न, तो सबसे छोटा इनमें कौन है, तो सबसे छोटा तीन है, तो तीन का भिन्न यानी कि तीन बटा चार क्या हो जाएगा दोस्तों सबसे छोटा हो जाएगा। आप तरीका को समझिए, आप प्रश्न को रटिए नहीं कि यहाँ पर भाग देंगे उसके बाद निकालेंगे तो बहुत समय लगेगा। आप क्या कीजिए, इस तरह कभी भी प्रश्न आए दोस्तों ये दोनों संख्या का अंतर कर लीजिए और नीचे लिख दीजिए और वही अंतर से भाग दे दीजिए। दोनों संख्या का अंतर कीजिए और ऊपर में जो है भिन्न उसको लिख दीजिए और नीचे में अंतर से भाग दे देते हैं। तो इस तरीके से करने के बाद इस प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों आपका एक सही हो जाएगा यहाँ पर कि तीन बटा चार सबसे छोटा आया इन चारों में से। बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए अगला क्वेश्चन हम लोगों के सामने सातवां नंबर क्वेश्चन, ये देखिए किस तरीके से लिखा है। अब कैसे करेंगे सर, कह रहा है कि समीकरण को सरलीकृत करें और यहाँ पर क्वेश्चन मार्क दिया है, यहाँ पर क्या आएगा। तो अब देखिए आपको तरीका बनाते हैं, यहाँ पर घबराने कोई आवश्यकता नहीं कि सर हम नहीं कर पाएंगे। ये देखिए आपको बताते हैं कि करना क्या होगा। सबसे पहले आपको क्या काम होता है कि जो ब्रैकेट के अंदर है दोस्तों, ये दोनों का ऊपर वाला संख्या ऊपर के साथ गुना होगा, पाँच गुना एक करेंगे तो पाँच हो जाएगा, छः गुना तीन करेंगे तो छः तिया अठारह। अगर कोई कटने वाला है तो कटा लीजिए, नहीं तो ऊपर वाला संख्या ऊपर के साथ गुना, नीचे वाला नीचे के साथ गुना, ऊपर वाला ऊपर के साथ गुना, नीचे वाला नीचे के साथ गुना। तो ठीक है सर, यहाँ पे कर देते हैं, ये देखिए यहाँ पे कर देते हैं दोस्तों, और आपको बता देते हैं कि पाँच गुना एक करेंगे तो हम लोगों का क्या हो जाएगा दोस्तों, पाँच हो जाएगा। हाँ, नीचे में हम लोगों का क्या हो जाएगा, छः तिया क्या हो जाएगा दोस्तों, अट्ठारह हो जाएगा। ठीक है, उसी प्रकार से यहाँ पे प्लस का प्लस कर देंगे, इसके बाद ऊपर गुना करेंगे सात एक सात और तीन दूना क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा, माइनस का माइनस ग्यारह, और बट्टे में क्या हो जाएगा दोस्तों, चार तिया बारह। तो अब इन्हीं संख्या का क्या निकल जाएगा, हम लोगों का एलसीएम निकल जाएगा। तो यहाँ पे आप एलसीएम निसंदेह निकाल दीजिए। एलसीएम क्या निकलेगा, तो सर बारह और अठारह का एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा हम लोगों का, तो यहाँ पे छत्तीस आएगा। तो आप छत्तीस लिख दीजिए। ठीक है, हम यहाँ पे क्या करते हैं दोस्तों, छत्तीस लिख देते हैं, क्योंकि एलसीएम क्या आएगा, छत्तीस। अरे अठारह और छः और क्या बारह का नीचे का भिन्न का जोड़ घटाओ दोनों दिया, तो एलसीएम लेंगे तो नहीं आएगा। ये देखिए दो नमा क्या हो जाएगा अठारह, दो तिया छः और दो छः क्या होता है बारह। फिर हम लोगों का किससे जाएगा दोस्तों, तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो सर दो से नहीं जाएगा, तीन से जाएगा, तीन तिया नौ, तीन एक तीन और तीन दूना छः, सबको गुना कीजिएगा तो ये देखिए एलसीएम नहीं निकल जाएगा कि तीन दूना छः, छः तिया अठारह, अठारह दूना छत्तीस, तो बिल्कुल सर एलसीएम क्या आएगा, छत्तीस आएगा। तो एलसीएम आपके सामने लेकर कर दिए, तो अठारह का हम छत्तीस के बारे में दो बार में पाँच दूना क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर दस हो जाएगा, प्लस का प्लस छक्का में हम लोगों का देखिए क्या बार में आएगा, छः छः के छत्तीस, तो छः छः के छः सते क्या हो जाएगा दोस्तों, बयालीस हो जाएगा। तो यहाँ पे बयालीस लिख दीजिए, अब माइनस का माइनस, बरका में छत्तीस के बार में, बरका में छत्तीस तीन बार में तो ग्यारह तिया क्या हो जाएगा दोस्तों, तैंतीस हो जाएगा। तो बस इसी को आप घटा दीजिए, आपका आंसर निकल गया, इसमें ज़्यादा क्या दिक्कत है। तो ये देखिए बयालीस दस क्या हो जाएगा दोस्तों, बावन हो जाएगा। तो सर बावन में से जैसे ही हम लोगों का छत्तीस घटेगा, यानी कि बावन में, अच्छा बावन में कितना, अच्छा अच्छा बारह, बारह तिया छत्तीस, तो हाँ ग्यारह तिया तैंतीस ठीक तो है। तो सर बावन इधर हो गया, बावन में तैंतीस घटाना, तो यहाँ पे घटा लेते हैं कि बावन में यदि हम लोगों का तैंतीस घटेगा तो कितना आएगा, तो ये देखिए तो एक दाई दस, दो बारह में तीन जाएगा तो इधर हो जाएगा नौ और चार में उन्नीस। हाँ तो हम लोगों को बिल्कुल आ गया दोस्तों कि इसको घटाएंगे तो हम लोगों का क्या आएगा, उन्नीस बट्टा क्या आ जाएगा दोस्तों, छत्तीस आ जाएगा। तो इस प्रश्न का आंसर क्या आएगा दोस्तों, उन्नीस और बट्टा में क्या आ जाएगा, छत्तीस आ जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका एक क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आप लोग समझ गए होंगे। यहाँ पर कुछ भी नहीं किए, बल्कि हम लोग क्या किए कि सर ब्रैकेट के अंदर है, ऊपर वाला ऊपर के साथ गुना, नीचे वाला नीचे के साथ गुना, इसी प्रकार सात गुना एक करेंगे सात और नीचे तीन दूना छः, वही देखिए सात बटे छः, ग्यारह एक ग्यारह और चार तिया बारह, तो ग्यारह बटे बारह। बस यहाँ पे भिन्न का जोड़ और भिन्न का घटाव दोनों एक साथ हो रहा है, तो पहले हम लोग यहाँ पे कर लिया और इसी को पहले जोड़ वाला काम होगा, तो ये दोनों को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, तो सर बावन में तैंतीस घटेगा तो उन्नीस बट्टा क्या हो जाएगा, छत्तीस आपका आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए अगला क्वेश्चन हम लोगों के सामने क्या कर रहा है और कैसे करेंगे। आठवां नंबर क्वेश्चन, ये देखिए किस तरीके से लिखा है।
लग रहा है सर इतना बड़ा हम करवाएंगे, लेकिन देखिए कितना शॉर्ट और सबसे सरल। यदि किसी संख्या को दोगुना करके, तो सर संख्या कहाँ दिया है तो हमको मालूम नहीं, तो संख्या क्या करेंगे, जब नहीं दिया रहे तो x मान लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। यदि किसी संख्या के दो गुने, तो ये देखिए x और यहाँ पे क्या करेंगे दोस्तों दो गुना बोला है करने के लिए, इसीलिए कर करके उसमें बीस जोड़ा जाता है। तो आप इसमें क्या करेंगे दोस्तों बीस जोड़ देंगे, जोड़ दिए, जोड़ने पर वही उत्तर मिलता है जो करा कि जो उसी संख्या, यहाँ पर वही संख्या फिर आया, तो कह रहे हैं x को आठ से गुना करने पर, कह रहे हैं कि आठ से गुना करने के करके गुणनफल में चार घटाने पर, तो यहाँ पे चार घटा दीजिए, बस इतना ही करना था घटाने पर, तो संख्या ज्ञात कीजिए यानी x ज्ञात करना है। तो क्या इस तरीके के प्रश्न करने के लिए आपको इंजीनियरिंग करना होगा? डायरेक्ट तो आप कर सकते थे। ये देखिए टू गुना एक्स करेंगे तो क्या हो जाएगा टू एक्स हो जाएगा, प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों बीस हो जाएगा, अब बराबर इधर हो जाएगा हम लोगों का आठ एक्स और माइनस क्या हो जाएगा दोस्तों चार हो जाएगा। तो ठीक है सर, अब इसी को सॉल्व कर देते हैं। इसमें दिक्कत क्या है कि एक्स वाला को एक साइड कर लीजिए दोस्तों, ये देखिए तो इधर हम कर लेते हैं, देखिए बीस हाँ प्लस क्या कर देंगे दोस्तों, उधर से माइनस वाला ले आएंगे चार को, तो इधर चार हो जाएगा, इधर आठ एक्स हो जाएगा, और एक्स जब उधर जाएगा तो इस साइड में हो जाएगा दोस्तों दो एक्स हो जाएगा। ठीक है सर, तो बीस चार क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर जैसे ही स्टेप बढ़ाएंगे तो बीस चार क्या हो जाएगा हम लोगों का चौबीस हो जाएगा, तो यहाँ पे चौबीस लिख देंगे, अब बराबर का बराबर, तो आठ में दो जाएगा तो क्या हो जाएगा दोस्तों छः एक्स हो जाएगा। तो ठीक है सर, जब इसको कटा देंगे तो आपका आंसर निकल जाएगा। तो कितना आंसर निकल जाएगा दोस्तों, डायरेक्ट कटा दीजिए, छः चौके क्या होता है चौबीस होता है, कट गया, डायरेक्ट कटा दीजिए, तो x बराबर हम लोगों का क्या निकल जाएगा दोस्तों चार निकल जाएगा। तो इस प्रश्न का आंसर क्या आएगा दोस्तों चार, ऑप्शन नंबर आपका बी क्या हो जाएगा दोस्तों सही हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आप लोग समझ गए होंगे। यहाँ पे साफ साफ जो जो कहा रहा है आप वैसे कर दीजिए। कह रहा है यदि किसी संख्या को दोगुना करके दोगुना कर दिए, कह संख्या संख्या मालूम नहीं था इसीलिए x दोगुना करके बीस जोड़ने पर बीस जोड़ दिए, और कह रहा है कि जो उसी संख्या को आठ से गुना, वही संख्या जो माने थे x को आठ से गुना करके गुणनफल में चार घटाने पर मिलता है, संख्या क्या निकल गया दोस्तों एक्स बराबर चार, आपका आंसर निकल गया। बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए अगला क्वेश्चन हम लोगों के सामने नौवां नंबर क्वेश्चन किस तरीके से लिखा है, करा कि ये हम लोगों का पार्टनरशिप से यानी साझेदारी से है। करा कि सुरभि ने किसी उद्योग में पाँच महीने के लिए कितना पैसा लगा रहा है दोस्तों, तो यहाँ पर एक फार्मूला लिख देंगे क्योंकि इस फार्मूला का यहाँ पर उपयोग होगा। क्या होगा दोस्तों लाभ, यहाँ पे देखिए अच्छे तरीके से समझ लीजिए दोस्तों, घबराने की आवश्यकता नहीं कि लाभ बराबर हम लोगों का क्या हो जाएगा कि पूंजी, यहाँ पे क्या कर देंगे दोस्तों लाभ बराबर हम लोगों का पूंजी और गुना क्या होता है दोस्तों समय होता है। ये बात हमेशा याद रखिएगा कि लाभ बराबर सूत्र क्या होता है पूंजी गुना समय। तो वही लिखा है कि लाभ दोनों का अनुपात ज्ञात करना है। तो लाभ बराबर सूत्र हम लोगों का जब पूंजी गुना क्या करते हैं दोस्तों समय करते हैं, तो यहाँ पे जैसे ही पूंजी गुना समय करेंगे तो ये देखिए दोनों का अनुपात निकाल लेते हैं कि हम लोगों का एक व्यक्ति सुरभि सुरभि पाँच महीने के लिए इतना लगाता है और हम लोगों का एक है दोस्तों उर्वा।
तो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे हम लोग इस जगह पे ले लेते हैं सुरभि का, तो यहाँ पे कर लेते हैं सर सुरभि है तो हम लोगों का सुरभि लिख लेते हैं। ये देखिए कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे क्या करेंगे दोस्तों सुरभि कर लेंगे और एक यहाँ पर इसका अनुपात लगा देंगे। और उसके बाद हम लोगों का देखिए उर्बा है तो यहाँ पे कर दीजिए उर्बा का कर दीजिए, ठीक है। यही दोनों पैसा लगाया है, यानी कि सर ये दोनों पैसा लगाया है कितना कितना, ये देखिए कि सर पाँच महीने के लिए उसने पैसा लगाया है, कितना पैसा लगाया तो कह रहा है कि छः हज़ार लगाया, तो छः हज़ार यहाँ पे क्या करेंगे ई छः हज़ार लगा दिए, ठीक है सर। पाँच महीने के लिए उसने क्या लगाया छः हज़ार पैसा लगा दिया और यहाँ पे अनुपात कर देंगे। देखिए उसके बाद हम लोगों का फिर कह रहा है कि आगे जैसे बढ़े तो उर्बा ने कह रहा है कि छः महीने के लिए कितना पैसा लगाया दोस्तों, हम लोगों का पाँच हज़ार लगाया है। तो ठीक है सर, दोनों ई ई छः हज़ार लगा रहा है पाँच महीना के लिए और वो पाँच हज़ार लगा रहा है छः महीना के लिए, ठीक है। इसी को आपको सॉल्व करना है, इसमें दिक्कत क्या है, तो जैसे करेंगे छः पंचे क्या हो जाएगा दोस्तों हम लोगों का यहाँ पर तीस हो जाएगा और इस पर हम लोगों का क्या टू जीरो हो जाएगा, तीन टू जीरो। उसी प्रकार से यहाँ पे करेंगे दोस्तों तो हम लोगों का छः पंचे क्या हो जाएगा तीस हो जाएगा और उस पर क्या हो जाएगा दोस्तों तीन टू जीरो हो जाएगा। तो देखिए दोनों बगल हूबहू वही आ गया, तो इसको जब कटाएंगे तो क्या हो जाएगा, तो सर ये तीस हज़ार और इधर भी हम लोगों का तीस हज़ार कट जाएगा, तो एक और अनुपात में क्या हो जाएगा दोस्तों हम लोगों का एक हो जाएगा। तो इस प्रश्न का आंसर एक अनुपात एक, ऑप्शन नंबर आपका डी क्या हो जाएगा दोस्तों सही हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आप लोग समझ गए होंगे। बस यही यहाँ पे एक फॉर्मूला याद रखना था कि लाभ बराबर सूत्र होता है पूंजी गुना समय। लाभ बराबर सूत्र क्या होता है पूंजी गुना समय। तो वही देखिए पूंजी छः हज़ार लिया और पाँच महीने के लिए लगाया, कौन, सुरभि ने। उसी प्रकार उर्वा ने छः महीना के लिए दोस्तों हम लोगों का पाँच हज़ार लगाया, तो वही किया कि पाँच हज़ार पैसा लगा रहा है छः महीने, तो लाभ बराबर सूत्र नहीं होता है पूंजी। वही कह रहा है कि लाभ दोनों का अनुपात निकालिए, तो निकाल दिए, एक अनुपात एक का दोनों को लाभ होगा। उम्मीद करते हैं दोस्तों आप सारे प्रश्न को अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। यदि आप चैनल पे पहली बार आए दोस्तों तो रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, उसको सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी video डालेंगे तो नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। ओके दोस्तों, थैंक यू. फिर आप लोगों से अगले video में मुलाकात होगी और इन सभी क्वेश्चनों का पीडीएफ आप टेलीग्राम से ले लीजिएगा, लिंक video के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।